अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट babloo lahori. Infinix ने अपनी Note 30 series से मार्केट में काफ़ी हाइप और कन्फ्यूजन सी क्रिएट की हुई है बायर के लिए, और आज की इस video में मैं Infinix Note 30 का एक सिंपल और Clear Review आपको देने वाला हूं with complete pros and cons, जिसको देखने के बाद आपकी जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगी और आप डिसाइड कर पाओगे कि ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। और हाँ, video अच्छी लगे तो हमेशा की तरह लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, और अगर चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। देखो, Infinix Note 30 की जो ऑफिशियल प्राइस है ना वो है चौवन हज़ार रुपया, 54,000। मैंने इसको पचपन हज़ार रुपये के आसपास बाई किया था और कुछ दिन पहले ये साठ हज़ार रुपये तक भी बिकता रहा मार्केट में। मतलब जो ब्लैक माफिया है ना इस टाइम पे छाया हुआ है, और इसका एक सिंपल ही सोल्यूशन है, जो भी फ़ोन आपको ऑफिशियल प्राइस से ऊपर मिले आपको करना है बाइकआउट, उसका बिल्कुल भी बाई नहीं करना। जब वो फ़ोन बिकेगा नहीं तो इस ब्लैक माफिया का, इन ब्रांड्स का, जो भी सिचुएशन का फ़ायदा उठा रहे हैं, सबकी अकल ठिकाने आ जाएगी। खैर, बॉक्स कंटेंट में आपको फ़ोन के साथ एक 45 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है, एक ग्लास प्रोटेक्टर भी डब्बे में रखा गया है जो अच्छी बात है, और उसके साथ एक सॉफ्ट सिलिकॉन केस है। डब्बे के बारे में मैंने देखा है कि ब्रांड ने थोड़ी सी ना मिसलीड वाली हरकत की है, सोलह जी बी रैम मेंशन की है। ठीक है, आपने एक्सटेंडेड रैम दी हुई है इसके अंदर, एक्चुअल में तो आठ जी बी रैम है ना, बाकी तो लॉलीपॉप वाली रैम है, उसका तो फ़ायदा कोई नहीं होने वाला। आपने सोलह जी बी क्यों मेंशन किया हुआ बाहर में? ये तो कस्टमर को मिसलीड करने वाली बात है। दुकानदार भी इसका एडवांटेज लेंगे, वो भी कस्टमर को, जो जिनको बेचारों को नहीं पता उनको भी कहेंगे पाए ना जो सोलह जी बी रैम है, सोलह जी बी यार राकट मंगो उड़ेगा फ़ोन। मतलब चल क्या रहा है यार, गलत बात है। आठ जमा आठ मेंशन किया है छोटा सा करके, नजर ना आए, सोलह जी बी, माशाल्लाह। डिज़ाइन और लुक वाइज तो फ़ोन काफ़ी अट्रैक्टिव है ये, बट मैं आपको अक्सर यही कहता हूँ कि डिज़ाइन को देख के फ़ोन मत बाय किया करो। हाँ, डिज़ाइन खूबसूरत होना चाहिए, बट फीचर भी अच्छे होने चाहिए फ़ोन के। अगर डिज़ाइन खूबसूरत होगा, फीचर नहीं होंगे, तो डिज़ाइन का हमने अचार डालना है यार। बॉक्सी फ्रेम के अंदर ये आता है, फ्लैट इसका फ्रेम है प्लास्टिक वाला, और बैक पे ना ग्लास टाइप की फील आ रही है मुझे, और मैट फिनिश के अंदर है। मेरे पास जो कलर है ये ब्लैक वाला है, इसके अलावा दो और कलर्स में भी आता है, एक लेदर फिनिश वाला भी है। फ़ोन थोड़ा सा ज़्यादा वजनी लगा है मुझे, 214 ग्राम के आसपास इसका वेट है विदाउट केस, और थिकनेस भी इसकी थोड़ी ज़्यादा लगी है, तो इन एंड फील मुझे थोड़ा सा ना बल्कि होने की वजह से इतनी मज़े की नहीं लगी, जस्ट ओके रेट करूंगा। बाकी I P fifty three की रेटिंग को भी इंक्लूड किया infinix ने, जो अच्छी बात है। तो वाटर के जो स्प्लैशेस हैं उससे ये फ़ोन डैमेज नहीं होगा। जहाँ तक डिस्प्ले का एक्सपीरियंस है तो एक बड़ा डिस्प्ले लेके आता है सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस का सेंटर पंच होल वाला, एक I P S L C D panel है जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के हायर रिफ्रेश रेट के साथ ही आता है। तो चलने में स्मूथ है काफ़ी वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ इसका, और साइड बेजल थोड़े से ज़्यादा लगे हैं मुझे, थिक हैं थोड़े, और चिन जो है वो थोड़ी एवरेज साइज़ की है इसकी। अगर आप ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हो, वीडियोस देखते हो, तो डिस्प्ले का एक्सपीरियंस अच्छा है, वहाँ पे कोई इश्यूज नहीं है। आल्दो एच डी आर का सपोर्ट नहीं है, लेकिन वाइड वाइन एल वन मिल जाता है, O T T platform like Netflix वगैरह आप फुल एच डी में चला सकते हो। साउंड की क्वालिटी भी काफ़ी बेटर है। एक हाइब्रिड स्टीरियो सेटअप है इसके अंदर, ये मेन जिसमें मेन स्पीकर नीचे होता है, ऊपर वाले एयर पीस में से थर्टी से फोर्टी परसेंट के आसपास आवाज़ आती है, बट क्वालिटी और लाउडनेस अच्छी है बिकॉज ये जे बी एल ट्यून्ड इन्होंने स्पीकर इस बार यूज़ किए हैं। और एक चीज़ मैंने जो फील की है ना, अगर आप ओपन वॉल्यूम पे कोई भी वीडियो वगैरह देख रहे हो तो इसकी जो बैक है वो यहाँ से थोड़ी वाइब्रेट होती है। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए वीडियो देखोगे तो वाइब्रेशन के साथ ना ये जो फिंगर्स के पोर्स हैं, ये वो सुन टाइप जो फील है ना वो थोड़ी सी होने लग जाती है, तो ये चीज़ आप देख लेना। और फिंगरप्रिंट इसका साइड माउंटेड है जिसकी स्पीड और एक्यूरेसी अच्छी है, और जो हैप्टिक फीडबैक है इसका वो नॉर्मल वाइब्रेशन वाला है, प्रीमियम वाला नहीं है, तो गुजारा करेगा। और 580 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। आउटडोर में डे लाइट में यूज़ करते हुए मुझे विजिबिलिटी के कोई भी इश्यूज नहीं आए, वहाँ पे ठीक चल रहा था। परफॉर्मेंस के लिए इस फ़ोन में यूज़ किया गया मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन का चिपसेट। अभी ये काफ़ी पावर एफिशिएंट किस्म का चिपसेट है, छः नैनोमीटर के ऊपर बना हुआ है। साथ में एट जी बी रैम आती है इसमें असल वाली, जो लॉलीपॉप वाली रैम है उसको आपने कंसिडर नहीं करना। उसके अलावा दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है, यू एफ एस स्टोरेज है, तो वहाँ पे चीज़ें ठीक हैं। अब ये जो हार्डवेयर है इस फ़ोन के अंदर जी नाइन्टी नाइन का बॉक्स पैक फ़ोन की कैटेगरी पचपन हज़ार रुपये के अंदर, मैं इस हार्डवेयर को अंडर पावर्ड रेट नहीं करूँगा, ठीक है, गुजारा करेगा। और नॉर्मल से थोड़ा हैवी टास्क भी करोगे तो अच्छा हैंडल कर लेता है फ़ोन, कहीं पे भी अटकता नहीं है उनको परफॉर्म करते हुए। हाँ, इसको आप प्रॉपर गेमिंग हार्डवेयर नहीं कह सकते इस रेंज का। कुछ लोग होते हैं ना गेमिंग माइंड में रख के फ़ोन को लेते हैं, तो मैंने डिफरेंट गेम्स इसके ऊपर ट्राई की हैं। पहले पबजी खेली है, smooth balance with ultra forty F P S जाती है वो, तो फोर्टी एफ पी एस का काइंड ऑफ एक डिसेंट गेम प्ले निकाल के ये फ़ोन दे देता है। जायरो भी हार्डवेयर वाला है तो जायरो की मूवमेंट्स भी ठीक रहती हैं, और कोई भी मल्टी टच का मुझे इशू फेस नहीं हुआ, तो फोर्टी एफ पी एस गेम खेलते हुए गेम प्ले तो अच्छा ही है। बट इस फ़ोन की जो कैमरा ऐप है ना, जब मैं कैमरा टेस्टिंग कर रहा तो कैमरा ऐप स्टक हो रही थी थोड़ा सा, पोर्ट्रेट फोटो जैसे क्लिक करो तो फिर एकदम फ्रीज हो जाती है ऐप, कुछ देर के बाद चल जाती है। तो वो जो कैमरा ऐप है उसके अंदर स्टक का इशू है, टच का इशू नहीं है फ़ोन का। उसके बाद मैंने रियल क्रिकेट वाली गेम भी ट्राई की जो आजकल मतलब काफ़ी खेली जाती है और मैं खुद भी खेल रहा हूँ। तो अल्ट्रा ग्राफिक्स उसके अंदर सपोर्ट करता है बट हैंडल नहीं करता जी नाइन्टी नाइन उन ग्राफिक्स को, तो आपको लो ग्राफिक्स के ऊपर रख के ही खेलना पड़ेगा। मैंने तो हाई ग्राफिक्स पे खेला ना, थोड़ा चौपी चौपी गेम प्ले निकल रहा था उसके अंदर। और उसके बाद कॉल ऑफ ड्यूटी भी खेली है भाई, उसकी भी डिमांड आती है, अगर ना खेलो तो पब्लिक नाराज़ हो जाती है। तो medium graphic with high frame rate मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी खेली है, तो kind of decent game play, थोड़ा बहुत एफ पी एस कहीं पे ऊपर नीचे ड्रॉप हो रहे थे उस गेम के अंदर, लेकिन चल जाएगा, गुजारा कर जाएगा, कैजुअल गेमिंग करवा देगा। और हीटिंग का भी कोई ऐसा इशू नोटिस नहीं किया, लाइक मैं लंबे सेशन गेम के किए हैं इसके ऊपर, डिवाइस वार्म हो रही थी, थर्टी नाइन फोर्टी के आसपास टेम्परेचर जा रहा था, लेकिन ओवर हीटिंग का इशू नहीं था। बैटरी लाइफ इस फोन की काफ़ी अच्छी लगी है मुझे, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, और मेरे थोड़े हैवी यूज़ के अंदर जिसमें डेटा कनेक्शन, हॉटस्पॉट, ये सब चीज़ें मैं यूज़ कर रहा था, तो साढ़े सात घंटे के आसपास इसने मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दिया और आई थिंक एक अच्छा टाइम है। और अगर लाइट यूज़ है तो डेढ़ दिन तक भी चला जाएगा। और 45 वाट की चार्जिंग है इस फोन के अंदर, जीरो टू हंड्रेड ये चार्ज होने में लेता है कोई 55 से 60 मिनट के आसपास। Cameras की तरफ आता हूँ, बैक पे आपको तीन तीन चार चार गोले नज़र आ रहे हैं, काम करने वाला एक ही गोला लगाया इन्होंने। और 55 से साठ हज़ार रुपये की कैटेगरी है इस फोन की, और यहाँ पे कोई भी अल्ट्रा वाइड सेंसर, कोई भी टेलीफोटो सेंसर या मैक्रो टाइप का कोई अच्छा सेंसर देने का तकल्लुफ़ नहीं किया infinix ने। और इसके चौंसठ मेगापिक्सल कैमरा को अच्छी डे लाइटिंग कंडीशन के अंदर मैंने टेस्ट करके देखा है, डिटेल्स का तो बिल्कुल भी मज़ा नहीं है। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कितना मतलब एवरेज टाइप का ये परफॉर्म करेगा, थोड़ी एक्सपेक्टेशन मेरी ज़्यादा ही थी। डिटेल्स भी थोड़ी सॉफ्ट ही ले रहा था और एचडीआर जो है इसका वो ऑटो के ऊपर रख के उसका दिल करे तो चल पड़ना है उसने और लाइट को कंट्रोल कर लेना, अदरवाइज जो है ना उसका मतलब वो बैठा रहेगा, नहीं चलेगा। और जो स्किन टोन्स हैं वो भी मतलब कुछ अजीब सी ऑरेंज टाइप के टिंट के अंदर और होंठों के ऊपर भी ऑरेंज टाइप का टिंट अप्लाई कर रहा था, जैसे मैं कोई पान खा के पिक्चर ले रहा हूँ अपनी। कैमरा ऐप के अंदर टू एक्स का भी जूम रखा हुआ है जो डिजिटली जूम करता है और मैक्सिमम जो जूम है वो टेन एक्स तक जाता है, जहाँ पे डिटेल्स तो बिल्कुल वॉश आउट कर देता सारी। इंडोर लो लाइट सिचुएशन में भी मैंने इसके कैमरा को चांस दिया, आल्दो डे लाइट में अच्छी लाइटिंग कंडीशन में एक्सपेक्टेशन को मीट नहीं कर सका, तो ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी। तो वही काम हुआ, जो फोटोज़ थी वो काफ़ी सॉफ्ट आ रही थी और उनमें डिटेल्स नहीं थी। और अगर आप नाइट सीन की फ़ोटोज़ लेते हो आउटडोर में जाके तो बहुत ज़्यादा नॉइस वहाँ पे भी रहता है। और अगर इसका सुपर नाइट मोड आप इंप्लीमेंट करते हो ना, उसको यूज़ करते हो, तो वो ओवर शार्पनिंग के एल्गोरिथम को यूज़ करते हुए ना बहुत ज़्यादा ओवर शार्प कर देता है, जिससे जो फोटो है वो अजीब ही सी बन जाती है। और फ्रंट पे जो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है, यहाँ पे भी कोई मज़े की डिटेल्स नहीं है। मैंने इसके Cameras को डे लाइट के अंदर ट्राई किया है, मतलब ओवर ब्राइट कर देता है स्किन टोन्स को, एक्सपोजर को अच्छे से बैलेंस नहीं कर पाता। जो इसका एच डी आर कंट्रोल है वो इतना मुझे अच्छा नहीं लगा, थोड़ी ओवर शार्पनिंग भी फोटोज़ के अंदर नज़र आई है। और जो इसका फ्रंट से जो पोर्ट्रेट है वहाँ पे भी ये एजिस को काफ़ी हिट एंड मिस करता है, तो सेल्फी भी मुझे इसकी मज़े की नहीं लगी। और जो वीडियोग्राफी है इस फोन की वो भी मुझे कोई मज़े की नहीं लगी। बैक और फ्रंट दोनों साइड से मैक्सिमम जो रिकॉर्डिंग है वो टू के तक कर सकता है। Ten eighty P sixty F S के भी ऑप्शन दोनों साइड के ऊपर अवेलेबल है। अब ये तीनों मैं आपको बैक की वीडियोस दिखा रहा हूँ, जो दो वीडियोस है वो तो मतलब हिल रही है, उनके अंदर दुनिया काफ़ी अच्छी खासी, स्टेबलाइजेशन नहीं है। बट अगर आप ई I S steady mode को ऑन करते हो तो वो ten eighty P thirty F P S के ऊपर है और वहाँ पे भी मुझे थोड़े बहुत फ्रेम जो है ना वो स्किप होते हुए नजर आए, जो मैं इस प्राइस कैटेगरी के अंदर इस तरह की वीडियोग्राफी एक्सपेक्ट नहीं करता। और उसके अलावा जो फ्रंट का 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है, यहाँ की जो तीन वीडियोज़ है वो भी आपको दिखा रहा हूँ। उनमें आप देखो जो पहली दो वीडियोज़ है वो अगेन उनके अंदर शेकी शेकी सी वीडियो है, और जो स्टेडी मोड के साथ वीडियो है वो थोड़ा सा क्रॉप सेंसर यूज़ कर रहा है, और जो बैकग्राउंड के अंदर हाईलाइट्स है ना वो ओवर एक्सपोज है। मतलब ये है कि कैमरे का जो लाइट कंट्रोल है ना वो वही है टिपिकल infinix वाला। तो इन शॉर्ट इस फोन के जो Cameras हैं वो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे फॉर the price segment. और अगर आप एक ऐसे यूजर हो इस फोन को Cameras के लिए लेना चाहते हो तो ये फ़ोन फिर आपके लिए नहीं बना हुआ। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस इस फ़ोन का मुझे प्राइस कैटेगरी के हिसाब से कंप्रोमाइज़ लगा, लाइक पचपन साठ की कैटेगरी का फ़ोन है। अगर आप सॉफ्टवेयर देखते हो तो वर्जन एंड्रॉइड थर्टीन ही है, लेटेस्ट वाला ही है, बट इसके ऊपर जो infinix की अपनी स्किन है, इनका अपना खुद का बड़ा ब्लॉटवेयर है, जो प्री इंस्टॉल ऐप्स हैं वो थर्ड पार्टी की बहुत ज़्यादा देते हैं। मतलब पच्चीस तीस हज़ार रुपये वाले फ़ोन में भी इनका ये सिचुएशन है, पचपन साठ की कैटेगरी के फ़ोन में भी ये सिचुएशन है। आल तो थोड़ा डिफरेंस होना चाहिए। इस कैटेगरी का जो यूज़र है वो ज़्यादा थोड़ा क्लीन एक्सपीरियंस प्रेफर करता है। अगर आपने Google Pixel, Samsung, Realme, Oppo, Vivo type के फ़ोन यूज़ किए हुए इस कैटेगरी के अंदर, इस फ़ोन के ऊपर आके ना आपका यूआई जो एक्सपीरियंस है, यूआई के साथ एडजस्ट होने में काफ़ी आपको टाइम लगेगा। और बाकी जो अपडेट्स की सूरत हाल है वो भी मतलब कोई हाल नहीं है infinix का।
इन्होंने कहीं पे भी कोई प्रॉमिस नहीं मेंशन किया हुआ कितनी अपडेट्स कितने सिक्योरिटी पैचेस देने हैं। दिल किया तो एक आधी अपडेट दे देंगे, नहीं तो भूल जाओ। बाकी कॉल क्वालिटी इस फ़ोन की काफ़ी बेटर है, ड्यूल सिम फ़ोन है, दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड भी लग सकता है, मतलब फुल फ्लैश सिम स्लॉट है। नेटवर्क रिसेप्शन अच्छा है। और अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग का पूछते हो तो infinix का डायलर है, चुपके वाली कॉल रिकॉर्डिंग इसके अंदर चल जाती है। और उसके अलावा फोर जी प्लस का सपोर्ट नहीं है, फोर जी एल टी के ऊपर जो स्पीड्स हैं वो काफ़ी बेटर ही आती हैं। और उसके अलावा यहाँ पे वोल्टी ई का भी सपोर्ट है, वॉइस ओवर एल टी का, और वाईफाई कॉलिंग का भी सपोर्ट इस फोन के अंदर है, एन एफ सी का भी सपोर्ट इस फोन के अंदर मिल जाता है। अब देखो जो मेरा फाइनल कंक्लूजन है ना, प्रैक्टिकली मैंने चीज़ें काफ़ी एक्सप्लेन कर दी हैं। जो ओवरऑल इसके प्रोज एंड कॉन्स हैं ना डिवाइस के, वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हो। कॉन्स वाली साइड पे जो मैंने पॉइंट्स को मेंशन किए हैं ना, I think वो एक यूज़र के लिए पचपन हज़ार रुपये की जो प्राइस के ऊपर फ़ोन लेने जा रहा है उसके लिए डील ब्रेकर हो सकते हैं। ना इस फोन के Cameras अच्छे हैं, ना कोई अल्ट्रा वाइड है बैक पे, ना कोई टेलीफोटो सेंसर है, वीडियोग्राफी भी बिलो एवरेज है, मतलब कैमरा परफॉर्मेंस मज़े की नहीं है, वो आपने देख ली। उसके अलावा यूज़र एक्सपीरियंस भी थोड़ा क्लीन वाला चाहिए, और कोई अगर sixty F S type gaming हो जाए, ऑल्दो हार्डवेयर को मैं अंडर पावर रेट नहीं करूँगा, गेमिंग हार्डवेयर नहीं है, अगर आपने गेमिंग हार्डवेयर नहीं लगाया तो फिर आप मतलब कैमरा वाली साइड पे थोड़ा कर दो कुछ, तो वो चीज़ें यहाँ पे नहीं मिलेंगी। अगर आज भी किसी यूज़र ने पचपन साठ हज़ार रुपये लगाना है ना, तो वो जो किट फोन्स में ऑफिशियल वाली ऑप्शंस मिल रही हैं, like Pixel four A five G मिल जाता है छः एक सौ अट्ठाईस में ऑफिशियल पी टी ए वाला ड्यूल सिम में। उसके अलावा एल जी वी सिक्सटी मिल जाता है, ये भी ऑफिशियल पी टी ए आता है। Sony Xperia five mark two मिल जाता है। तो ये वो बीस्ट फ़ोन है जो इस रेंज में मिल जाते हैं। तो बॉक्स पैक फ़ोन कैटेगरी में आल्दो कोई ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, बट ये फ़ोन मुझे समझ में नहीं आता और मैं इस फ़ोन पे सिर्फ डिज़ाइन और पैंतालीस वाट चार्जिंग दे के अपने पैसे स्पेंड नहीं करूँगा, और ना ही मैं आपको मशवरा देता हूँ इस चीज़ का। आपको ये फ़ोन स्किप कर देना चाहिए। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ये video यहीं तक थी, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।